नमस्कार प्रिय वृषभ राशि वाले, मैं हूं astrologer dr. Ravi Gupta और स्वागत करता हूं आज के मेरे बहुत ही खास कार्यक्रम में। और कार्यक्रम का विषय है कि प्रिय वृषभ राशि वाले, 4 नवंबर 2023 से लेकर के 30 जून 2024 तक आ रहा है आपके जीवन में गोल्डन पीरियड और आपके जीवन में मिलेगा दसों दिशाओं से सफलता और दसों दिशाओं से आएगा धन। जी हाँ प्रिय वृषभ राशि वाले, ये जो कार्यक्रम है बहुत ही तथ्यों पे आधारित है। आपको बहुत ही अच्छे से सोच समझ करके इसको देखना चाहिए और आपको यह अमल करना चाहिए कि वाकई में ग्रहों का प्रभाव मनुष्य के ऊपर पड़ता है। वृषभ राशि वाले देखिए, ज्योतिष शास्त्र में कहावत होता है कि जब भी किसी के जन्म कुंडली में महादशा या अंतरदशा और प्रत्यांतर दशा लंबे समय के लिए शुभ स्थिति में आता है, मतलब जो ग्रह का महादशा अंतरदशा होता है वो लंबे समय के लिए शुभ स्थिति में आता है, तो इसे ज्योतिष शास्त्र में गोल्डन समय यानी गोल्डन पीरियड कहा जाता है। गोचर में भी यही हो रहा है। हो क्या रहा है कि 4 नवंबर 2023 से 30 जून 2024 तक, यानी 2024 के शुरुआत से लेकर के छठे महीने तक ग्रहों में इस प्रकार की स्थितियां बन रही हैं कि मुझे आपको यह गोल्डन समय बोलना पड़ गया। अब आप सोच रहे होंगे ऐसा क्यों, क्योंकि एक ग्रह का गोचर में अगर शुभता स्थिति में आए तो चलो मानते हैं, लेकिन चार चार ग्रह अगर ग्रह गोचर में शुभ स्थिति में आ रहा है तो ये आपके लिए स्वर्णिम समय यानी गोल्डन पीरियड ही कहलाएगा। हो क्या रहा है देखिए, शनि वर्तमान समय में गोचर में वक्री चल रहे थे। कोई भी ग्रह वक्री चलेगा मतलब वो अपनी स्थिरता में या अपनी सही डायरेक्शन पे नहीं चल रहा है। मनुष्य के साथ भी यही है, आप सही रास्तों पे नहीं चलोगे तो भटक जाओगे या फिर कहीं जाकर टक्कर हो जाओगे। उसी तरीके से ग्रह जब अच्छे पोजीशन पे नहीं होते हैं तो उसका प्रभाव स्ट्रगलिंग होता है, बहुत अच्छा नहीं होता है। तो 4 जून 2023 से लेकर के 30 जून 2024 तक जो है शनि अपनी स्वयं की राशि में मार्गी हो रहे हैं कुंभ राशि में, और वो कुंभ राशि में ही आपके कर्म क्षेत्र पे गोचर कर रहा है और आपके भाग्य का मालिक है। प्लस शनि केंद्र त्रिकोण राज्यों के अलावा शश नामक राज्यों की उत्पत्ति करके रखा है। यह पहला नंबर जो मैंने गोल्डन समय बोला है। दूसरा सुनिए क्या होगा, राहु बृहस्पति को छोड़ करके द्वादश स्थान को छोड़ करके मीन राशि में आ रहा है, जो आपकी जन्म कुंडली के आय स्थान में आ जाएगा। जन्म कुंडली में राहु तीसरे, द्वादश, आय और इसके अलावा षष्ठम भाव में सर्वाधिक शक्तिशाली होता है, जिसमें सबसे ज्यादा सर्वाधिक शक्तिशाली इलेवेंथ भाव में होता है जो आपकी कुंडली में रहेगा। फिर इसके बाद क्या हुआ, बृहस्पति बृहस्पति जो है आपके जीवन में 1 मई तक जो है मेष राशि में है, फिर वो वृषभ राशि में आ जाएगा और बृहस्पति और राहु की युति साइड हट रही है तो गुरु चंडाल योग भी आपके जीवन में जो है ये खत्म हो जाएगा। अब गुरु चंडाल योग खत्म हो जाएगा तो फिर गुरु चंडाल योग तो खत्म हुआ पड़ा है, फिर क्यों? देखिए हो क्या रहा है ना कि राहु जब भी किसी राशि को परिवर्तित करता है तो दो कंडीशन में करता है, एक त्वरित जहां वो विराजमान होता है और एक स्पष्ट राहु जहां पे वहां का वो फल देना चालू कर देता है। हालांकि बहुत सारे ज्योतिषाचार्य आपको ये चीज नहीं बताएंगे। तो 29 नवंबर से राहु वास्तविकता पे मीन राशि में स्पष्ट तौर पे आ जाएंगे, मतलब 29 नवंबर से यहाँ पे पूर्ण रूपेण प्रभाव देना चालू कर देंगे। अब क्या है कि मैं जब ये बात बोलता ना कि 30 अक्टूबर के बदले राहु 29 नवंबर को परिवर्तित हो रहा है, तो आप लोग कमेंट करने लगते, लोग 30 अक्टूबर 30 अक्टूबर बोल रहा है। फिर क्या होता है कि लोगों को आप लोगों के समक्ष में झूठा बन जाता। पर यह सच्चाई है कि राहु 29 नवंबर से स्पष्ट हो जाएगा मीन राशि में। और इसके अलावा जो है ए, सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात कि मंगल जो आपकी कुंडली में द्वादश स्थान के अलावा केंद्र का मालिक होता है, ये 16 नवंबर से लेकर के जो है पूरा 30 जून तक वृश्चिक राशि से जो वर्तमान में गोचर कर रहे हैं मेष राशि तक गोचर करेगा, जिसमें ये केंद्र में बैठ जाएंगे, आय में बैठ जाएंगे, मित्रगत राशि में जाएंगे, मतलब बहुत ही पावरफुल कंडीशन होने वाला है। तो चलिए अब मैं बताता हूं एक एक करके कि आखिर गोल्डन समय क्यों होने वाला है 4 नवंबर से 30 जून तक इतने लंबे समय के लिए हो क्या रहा है। सबसे पहले मैं शनि की प्रकाष्ठा करता हूं। देखिए, शनि कर्म क्षेत्र में जो आपके जीवन में विराजमान है, ऐसे मैं बता दूं ये वीडियो चंद्र राशि पर आधारित है, जिनको अपना चंद्र राशि नहीं पता आप लग्न के हिसाब से देख सकते हैं। अब देखिए, शनि आपके कर्म क्षेत्र में मार्गी हो रहे हैं। जैसे ही शनि मार्गी होंगे कर्म क्षेत्र में, आपके नए नौकरी व्यवसाय के योगों में वृद्धि हो जाएगा। आप पॉलिटिक्स में हैं या प्रशासनिक क्षेत्र में हैं, आपको राजगद्दी मिल जाएगा, ये बात याद रखिएगा, क्योंकि आप कम मेहनत से भी ज्यादा सफल हो जाएंगे। भाग्य का मालिक कर्म क्षेत्र में विराजमान हो रहा है तो सालों का रुका हुआ प्रमोशन और पदोन्नति आपके जीवन में प्रारंभ हो जाएगा। आपके सीनियर से आपके तालमेल अच्छे हो जाएंगे। चतुर्थ भाव पे शनि की दृष्टि जाएगी। भूमि, मकान, वाहन, संपत्ति का मालिक होता है शनि, तो आपको यहाँ पे यह प्राप्त करवा देगा। आपके अंडर में जो लोग काम कर रहे थे, जो आपके अंदर के नीचे के एम्प्लॉय थे या नीचे तख्ते के लोग आप जो आपके जीवन में हैं, ये क्या होगा कि शनि इसके कारक होते हैं, तो आपको उन लोगों से तालमेल बेहतर हो जाएगा। पारिवारिक दायित्व तो आपके बढ़ेंगे, क्योंकि डेफिनेटली आप सफल होंगे, लेकिन परिवार के लोग आपके किसी डिसीजन को लेकर के नकारात्मक परिस्थिति में नहीं आएंगे, जो वर्तमान समय में आपके छोटे से बात को लेकर भी नकारात्मक हो जा रहे हैं। शनि का मार्गी होना आपके जीवन में सबसे ज्यादा लाभ क्या है कि कर्म क्षेत्र में आपके कैरेक्टर की स्थिति को सुधार कर देगा। ये आपके पिता से आपके तालमेल को बहुत ही बेहतर बनाएगा। पिता से धन की प्राप्ति, पिता से व्यापार की प्राप्ति के अवसर को यह प्रारंभ करना चालू कर देगा। इसके अलावा कर्म क्षेत्र में शनि का मजबूत होना विदेश यात्रा को लेकर के समय बहुत ही अच्छा है। आप काफी समय से अपने घर से दूर जा करके विदेश यात्रा करना चाहते थे तो उसके लिए बहुत ही अच्छा। और शनि आपकी कुंडली में कारक होता है तो कर्म क्षेत्र में शनि का प्रबल होने का मतलब है कि आप जो सोचेंगे वो आपकी प्राप्ति होगी। आप किसी कंपनी में है तो आपका वैल्यू मिलेगा, आपके आइडियाज को जो है लोग अचीव करेंगे, आपके सीनियर जूनियर बन के आपसे बहुत सारी बातें सीखना चालू कर देंगे। और इसके अलावा पॉलिटिक्स वगैरह में आप जीत करके हो सकता है कि कहीं ना तो कहीं विधायक, मंत्री या फिर मंत्रालय तक मिल सकता है आपको, यानी बहुत ही बेहतर रहेगा। अब दूसरी महत्वपूर्ण बात देखिए, कर्म क्षेत्र तो ठीक हो गया, लेकिन जहां पैसे ही नहीं आएगा इंसान वहां पे क्या करेगा? तो होगा क्या कि राहु आय स्थान पे विराजमान हो जाएंगे।
अब यहाँ पे स्पष्ट हो जाएंगे तो राहु आय स्थान में विराजमान हो जाएंगे, कौन सी बड़ी बात है। राहु और बृहस्पति का गुरु चंडाल योग खत्म हो जाएगा ना, तो राहु जब आय स्थान में विराजमान हो जाएगा तो मीन राशि में है, राहु जिस राशि में बैठेगा उसके अनुसार ये फल देगा। तो राहु जब आय स्थान में बैठेगा, मीन राशि में बैठेगा, तो मीन राशि के देव गुरु बृहस्पति। तो आपके जीवन में मीन राशि किस चीज का कारक होता है? मनुष्य के जीवन में कर्ज के कारक होता है, विदेश यात्रा का कारक होता है, धार्मिक उत्सव का कारक होता है। मीन राशि प्रत्येक मनुष्य के जीवन में उसके ऑनेस्टी को दिखाता है और धन के भाव को भी दिखाता है। अब जैसे ही मीन राशि में राहु विराजमान होगा, चारों तरफ से धन की प्राप्ति के बहुत बड़े अवसर खुलने चालू हो जाएंगे। यहाँ पे शनि, जो व्यक्ति लोहा से रिलेटेड, इंफ्रास्ट्रक्चर से रिलेटेड, बिल्डिंग के रिलेटेड काम में है, उधर ही ये राहु जो है लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट से रिलेटेड आपको आगे बढ़ा देगा। जहां बृहस्पति और शनि प्रबल हो जाए, जहां पे राहु प्रबल हो जाए, टेक्निकल फील्ड, फाइनेंस के फील्ड में तो तरक्की ऐसे भी होना है, रिसर्च के क्षेत्र में ऐसे भी तरक्की होने से कोई नहीं रोक सकता है। तो ऐसे ही राहु जो है आपको लॉटरी सट्टा शेयर मार्केट का मोटा लाभ देगा। राहु को यह मतलब नहीं है कि आप कहां से पैसे की प्राप्ति कर रहे हैं, आप जो भी करेंगे गलत सही, गोल्डन पीरियड का मतलब ही होता है कि आप जो भी करेंगे प्राप्ति देता जाएगा, धन का देते जाएगा, देते जाएगा, देते जाएगा। ये सबसे बड़ी बात आपके जीवन में एक साबित होने वाली है। इसके अलावा वृषभ राशि वाले, जैसे ही राहु आय स्थान में विराजमान हो जाएगा, आपके जीवन में सबसे बड़ा बेनिफिट क्या होगा कि बड़े भाई बहनों से तालमेल ठीक हो जाएंगे, खानदानी संपत्ति का लाभ होगा, तीसरे भाव में दृष्टि पड़ने के कारण आपका आत्मविश्वास बढ़ेगा, कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। जो आपके अंडर में रह के आपके खिलाफ षड्यंत्र कर रहे थे वो लोगों का असली चेहरा सामने आएगा। बुद्धिमत्ता लगा करके, क्रोध से नहीं, बुद्धिमत्ता से आप आगे बढ़ेंगे और आय स्थान का राहु आपको छल करना सिखाएगा। क्या है ना वृषभ राशि वाले, आप सोचते हैं कि मैं थोड़ा दयालु स्वभाव रख लूँ, थोड़ा भावुकता स्वभाव रख लूँ तो मुझे लोग पसंद करेंगे। भाई साहब यहाँ उसी को लोग पसंद करते हैं जिससे जिसको बेनिफिट होता है। तो आपको चालाक, होशियार, चुगलखोर भी बनाएगा, ये भी ज्यादा जरूरी है। और इसके अलावा राहु तीसरे भाव में जब इसकी दृष्टि पड़ेगी तो संपत्ति का बंटवारा भी होगा, और इसके अलावा कोई प्रॉपर्टी अगर आपको इमोशनली ले लीजिएगा तो वो भी आप छीन लेंगे। मतलब कह सकता हूं कि आपको ये बहुत ज्यादा लालची बनाएगा। मैं बोलता हूं बहुत ज्यादा नहीं, बहुत ज्यादा लालची बन जाओ। क्या है, तरक्की होगा, तरक्की होगा तो और अच्छा रहेगा। अब यहाँ पे सबसे बड़ी बात देखिए, बृहस्पति द्वादश स्थान में गुरु चंडाल योग से जो अलग हो जाएगा। अब यहाँ पे मेष राशि में है, मित्रगत राशि में है, इनकी पंचम दृष्टि चतुर्थ भाव पे रहेगा तो माता से सुखों की प्राप्ति करा देगा, सामाजिक ख्याति बढ़ेगी। मैं बता रहा हूं ना, पॉलिटिक्स या सामाजिक क्षेत्र में आपकी बढ़ोतरी करना चालू कर देगा। इसके अलावा जो है संपत्ति की प्राप्ति कराएगा, मन चाह वस्तुओं की प्राप्ति कराएगा। द्वादश स्थान में बैठने के कारण विदेश यात्रा भी आपका हो रहा है। द्वादश स्थान में बैठने के कारण पदोन्नति प्रमोशन घर के आसपास हो जाएगा जो बहुत दिनों से आप चाह रहे थे। इसके अलावा द्वादश स्थान में बैठने के कारण कोई स्कैंडल या किसी चीज के व्यर्थ में या धोखाधड़ी में जो आप फंसते थे बार बार इमोशनली, उससे आप बाहर निकल जाएंगे। इसके अलावा दूसरों को आप जो है ये मोटिवेट भी करेंगे कि लाइफ में किस तरीके से आगे बढ़ना है। द्वादश भाव में बृहस्पति का विराजमान होना आपके दाम्पत्य जीवन में सुखी बना देगा, आपके विवाह के रिश्ते बहुत ही अच्छे अच्छे आने चालू हो जाएंगे। और इसके अलावा सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण बात क्या है कि इनकी नौवीं दृष्टि अष्टम भाव में पड़ने के कारण सेपरेशन था वह ठीक होगा, नहीं चाहते थे कि डाइवोर्स हो उससे बचाएगा ये, ससुराल पक्ष से तालमेल ठीक करेगा आपके जीवन में, जो आपको लगता था कि अब जीवन में सब कुछ बर्बाद हो चुका, उससे यह बचाना चालू कर देगा। हालांकि देखिए, एक बात मैं अवश्य बताना चाहूंगा कि बृहस्पति का तो मजबूत होना दाम्पत्य जीवन के लिए बहुत ही बेहतर है, लेकिन शनि की दसम दृष्टि सप्तम भाव पे और राहु की नवम दृष्टि भी सप्तम भाव पे रहेगा। लेकिन यहाँ पे एक प्लस पॉइंट यह भी जुड़ जाता है कि मंगल जो प्रत्येक मनुष्य के जीवन में सफलता के कारक हैं, यानी मंगल की स्थिति भी बहुत अच्छी है। ये 16 नवंबर से लेकर 30 जून तक जो है कंटिन्यू जो है वृश्चिक से मेष राशि में गोचर करेंगे, जहां ये खुद की वृश्चिक राशि में, फिर धनु राशि में, फिर उच्च का मकर राशि में, फिर कर्म क्षेत्र कुंभ राशि में जो कारक तत्व है, फिर आय स्थान में, फिर द्वादश स्थान अपनी राशि में गोचर करेगा 30 जून तक। यानी आपके वैवाहिक जीवन को भी आय स्थिरताएं रहेंगी, थोड़ी मतभेदता रहेंगी, लेकिन बेहतर बना के रखेगा। अब यहाँ पे राहु का पंचम दृष्टि, पंचम भाव पे सप्तम दृष्टि पड़ने के कारण जो है किसी प्रकार का ऐसा लव लाइफ जिसमें आप डिप्रेशन में थे, परेशान थे, उससे बाहर निकाल देगा। इसके अलावा पंचम भाव में केतु बैठने के कारण इंटरव्यू और रिजल्ट में पास आउट तो आपको कराएगा ही कराएगा। पंचम भाव में केतु बैठने के कारण जो अपने बच्चों के चक्कर में, इमोशनली अटैचमेंट के चक्कर में, बच्चों के चक्कर में मोह माया बहुत ज्यादा तो अपने जीवन को बर्बाद कर लेते थे ना, उससे भी आपको रक्षा करने वाला रहेगा। मतलब आपके जीवन में बहुत ही बेहतर है। इसके अलावा लीवर से रिलेटेड, हृदय से रिलेटेड, गले से रिलेटेड, घुटने से रिलेटेड, यूरिन इन्फेक्शन से रिलेटेड और पेट से रिलेटेड समस्याओं से भी यह बचाना चालू कर देगा। इसलिए ये बहुत ही बेहतर समय है। आप जितना ज़्यादा एफर्ट लगाएंगे उतना ज़्यादा आपके जीवन में सफलता के रास्ते आपके जीवन में खुलने चालू हो जाएंगे। ये बहुत ही बेहतर समय आपके जीवन में साबित होने वाला है वृषभ राशि वाले। इसलिए मैं बोल रहा हूं कि इस समय गोल्डन पीरियड है, बस थोड़ा एफर्ट लगा लो, रास्ता खुल रहा है। उपाय के तौर पे क्या करना चाहिए? उपाय के तौर पे मैं यही बोलूंगा कि कोशिश कीजिए ओम नमो भगवते वासुदेवाय मंत्र का जाप करने का और हनुमान चालीसा का पाठ करने का। आप देखिएगा कि ये स्वर्णिम समय है, गोल्डन पीरियड है और दसों दिशाओं से सफलता और धन की प्राप्ति के रास्ते खुल जाएंगे। तो प्रिय वृषभ राशि वाले, आखिर मैं क्यों बोल रहा हूं 4 नवंबर से 30 जून 2024 तक गोल्डन पीरियड आने वाला है, इसकी संपूर्ण व्याख्या मैंने आपके समक्ष कर दिया। उम्मीद करता हूं कि बताई गई जानकारी से पूर्ण रूपेण संतुष्ट होंगे। चैनल पर नए हैं तो लाइक करिए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। मिलता हूं अगली वीडियो में और महत्वपूर्ण और ज्ञानवर्धक जानकारी के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, अच्छे से रहिए, धन्यवाद।